जय माता दी दोस्तों, एस्टोलोजी और वास्तू ग्यान यूटूब चानल में आपका स्वागत हैं। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदाई बनाने में जोतिश शास्तर का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की देनिक दिन चर्या को सफल बनाने के लिए हमारे देनिक राशिक फल के बारे में पता होना चाहिए तो आईए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं मीन राशी वालों का 20 और 21 फरवरी 2021 का देनिक राशी फल कैसे रहेंगे आपके ये आने वाल है परन्तु उसे पकड़े रहने से बात नहीं बनेगी अगर आप आज यह समझ पाने में काम्याब हो जाते हैं तो पिछले कुछ समय से आपके जीवन में चली आ रही बड़ी समस्याओं को सुलजाने की दिशा में यह एक बड़ा कदम होगा आज रोड पर छोटी मोटी द पर वही से चोट लग सकती है इसलिए रक्षात्मक तरीका अपनाएं आज थोड़ी सी अत्रिक साफधानी रखने से आप बहुत बड़ी परिशानी से बच जाएंगे आज आप और आपके पार्टरनर दोनों ही के पास नए आइडिया हैं आप एक साथिया तो अपने ओफि चिंतकों को ही न बुलाएं और उनको भी बुला सकते हैं आप स्वभाव से गंभीर हैं और अपने कारे करने के लिए प्रतिबद्धा का फ़ल अब मिलने का समय है दिन के अंत में प्रमुख वितिय लाब की भी संभावना है जो आप नई मानदारी और कड़ी मेहनत से आपती हो यह समय आपके लिए साहस और उत्साह भरा हो सकता है किसी भी कारे को जिम्मेदारी पूरवक करने से काम्यावी मिलने की संभावना है जीवन के अन्यर रहसियों को जानने के लिए पूरी तरह से तयार है आप यह जानते हैं कि आपको बेहतर काम कैसे कर सकते हैं त पूरी तरह असक्षम होंगे, ऐसे में आपको बिना मेहनत्रों के लगातार प्रयास करते रहने की जरूरत होगी, प्रेम में पड़े जातक तनाव ग्रस्त महसूस कर सकते हैं क्यूंकि नडाते हुए भी आपके और प्रियतम के बीच किसी बात को लेकर गल्त फेहमी हो सकती है जिससे आपका ये सुन्दर रिष्टा बहस और लडाई का शिकार भी हो सकता है, व्यावसाईक ग्रिष्टी से यह समय उनत्ती दायक हो सकता है क्योंकि शनी धन्नूराशी में गोचर कर रहा है, जो व्यावसाईक ग्रिष्टी से काफी अच्छा और उनत्ती दायक हो सकता ह अपने स्वास्ते के प्रती साथान रहें, किसी तरह की समस्या होने पर सही समय पर उपचार करें, एक ऐसा दिन जब चुनाव करने पड़ेंगे, कुछ सकारात्मक अकर्मा निता रहेगी, जिसका बाद में कोई असर नहीं रहेगा, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको सही नहीं लग रही हैं, उन्हें गुजर जाने दें, उन पर कोई प्रतिक्रिया ना करें तो बेहतर रहेगा, कुछ अच्छे विकल्प आपका इंतजार कर रहे हैं, जॉब के लिए दिन सामाने रह सकता है, बिजनेस में आपको कुछ नए विकल्प सामने आ सकते हैं, इन में से सही क चुनाव आपको करना होगा, जिन लोगों को आप जानते हैं, उन्हें दुख, देने से भचें ऐसी, कोई बात ना करें जिस, पर बहस या विवाद होने की आशंका हो पीट, की समस्या से जूज रहे लोगों को रहत मिल सकती है, आज, आप किसी के साथ बहस में न पढ़ें दें अगर आप स्थितियों से असेहमत हैं तो, भी चेहरे पर मुस्कुराहट बनाए रखें तो, आपका आज का दिन अच्छा बीतेगा वानी, पर सकती से नियंतरन रखें आज, आपको अपने मित्रों और रिष्टिदारों को बहुत समय देना होगा, लेकिन साथ ही साथ साथान भी बने रहना होगा, कई चीज़ें आज आपको परिशान करने वाली महसूस होंगी, अगर वे आपको बरदाश्ट के बाहर ही लगें, तो आप उन पर खुल कर चर्चा करें, लेकिन तब ही कोई भी व्यक्त गत्त टिपनी न करें, जो मित्र या रिष्टिदार इन एक भी शब्द अनावशक और पर न कहें, वे शब्द घूम कर आपर ही वार करेगा, आपके आसपास के कुछ लोगों के मन में आज आपको परिशानी में डालने का कोई शड़यंतर घूम रहा है, साबधान बने रहें, आज आपको अपने शरीर का, अपने स्वास्ते क ध्यान रखना होगा, यथा संभव विश्राम करें और भोजन सीमेत मातरा में ही करें, आज आप अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ अपना समय हसी मजाक में बिताने की कोशिश करें, कोई गंभीर विश्यन न उठाएं और कोई बात बिना विचारे न कहें, आज आप खाखर आपके अनुमान से बहुत ज्यादा होगा, आपको किसी के लिए कोई महंगा उपहार परीदना होगा, पैसे खोभी सकते हैं, नौकरी में आज आपको पूरी एकागरता से काम करना होगा, वरना परिशानी हो सकती है, आज आपका स्वास्त्र नींद की कमी, गले में संक्रमन, मौसम आदी से प्रभावित रहेगा, आज आपको अपना ध्यान रखना होगा, आज विद्यार्थियों को सामाने सफल तमिलेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, मेहनत ज्यादा करनी होगी, लिखित उत्रों में गलती होने, जरूरत से ज्यादा या जरूरत से कम ल निवेश के प्रस्ताव आएंगे, केरियर से जुड़ी समस्याओं से परेशान हो सकते हैं, खान पान की अति स्वास्त पर प्रतिकूल असर डाल सकती है, दुष्ट जन्हानी पहुंचा सकते हैं, कोई नया कारे हो सके तो आज डाल देना चाहिए, पुराना रोग उभर सकत है, वानी पर नियंतरन रखें, वाहन वह मशीनरी के प्रयोग में लापरवही न करें, घर में मद्भेध हो सकता है, जो खिम्पूर्ण निवेश करने से बचें, पूरे दिन किसी से वाद विवाद में न पढ़ें, क्रोध पर नियंतरन रखें, आपको कुछ ना कुछ पर समय पर मांगद्वारा बहुत हकान अनुभव करेंगी, आप बुरे सपने तथब्रमों से पूरी तरह से घिरे हुए है, केवल आपकी इच्छा शक्ति आपकी जिंदगी को बरबाद करने वाले इन नकारत मविचारों से आपको मुक्ती दिला सकती है, इसलिए आप बुरे सपनों में नहीं उलजें, नए कदम उठाकर अपने जीवन में परिवर्तन लाने के लिए यह सही समय है, इसका मतलब यह भी हो सकता है कि आपको अपने वर्तमान जगे से दूर रहना होगा, चिंतित ना हो बस मा की क्या करें, आपको मांसिक रूप से लोन को लेकर परिशा करते हैं उनके पद्दों निती होने की संभावना है, व्यापार की बात करें तो उन्नती के अफसर प्राप्त होंगे, प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता प्राप्त करने के लिए भरपूर प्रयास करना चाहिए, सेहत में आज के दिन हिर्द रोगियों को साबधान रह धैरे से काम करें और समय का भी ध्यान रखें, घर परिवार में कुछ मामले पूरी तरह अचानक आपके सामने आ सकते हैं, आपके दिमाग में एक समय में बहुत सी बातें या बहुत से प्लान रहेंगे, कोई हावी होने की कोशिश करें, तो शान्त रहें, सितारे आपको ध आत्मविश्वास में गिरावट का अनुभव कर सकते हैं, इनकम भी बढ़ेगी, आज आपको नए सुतों से धन की प्राप्ती हो सकती है, सौड़े बाजी में अच्छी सफलता मिलने के योग हैं, अपनी जिम्मेदारियों पर पूरा ध्यान दें, आपके करियर की सफलता स सुनिश्चित होगी, आपका जीवन उजवल रहेगा, विदेश में नया विवसाय खोलने के अफसर प्राप्त होंगे, आज आप खुद को मानसिक और पर काफी असमंजस की स्थिती में पाएंगे और इसलिए कोई भी निन नलेने में असमर्त रहेंगे, बेहतर भी यही हो कि आज आप कोई बड़ा नननले, स्वास्ते के मामले में भी आज का दिन थोड़ा दिक्कत है दिखा रहा है, इसलिए स्वास्ते के प्रतीला परोही ना बरते, इसका असर आपके दामपत्य जीवन पर भारी पड़ेगा और इतनाव होने की संभावना है, लेकिन जो लोग किसी लव रिलेशनर्शिप में हैं, उनके लिए आज का दिन काफी बेहतर रहेगा और अपनी प्रिये के साथ आप किसी लंबी यात्रा की प्लानिंग कर सकते हैं, केवल इतना ही नहीं, उनसे अपना प्रेम प्रदर्शित करने में भी आप कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे, कारेक्षेतर में आपको आज परिणाम अच्छे मिलेंगे इसलिए अपना फोकस अपने काम पर अधिक रखें, आज आप का दिन ठीक ठाक रहेगा, ओफिस के काम में आप बिजी हो सकते हैं, सोसाइटी में किसी मुद्दे को लेकर आप अपनी बात दूसरों के सामने रख स आपको अपने खर्चों पर कमी करने की कोशिश करना चाहिए, पशुओं के लिए एक मिट्टी के वरतन में पानी भर कर रखें, परिस्थितियां आपके अनुकूल बनेगी, दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने जाना मीन राशी वालों का 20 और 21 फरवरी और वास्तू घ्यान, यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और वेल आइकोन को भी दबाएं ताकि आपको मिल सके, हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले, धन्यवाद